इस वीडियो में हम बात करेंगे Dongle Data Project की। जो लोग शादी के एडिटिंग कर जो लोग शादी के एडिटिंग से, से जुड़े हुए हैं उन लोगों को Dongle Data Project के बारे में जानकारी होगी। जो लोग इस क्षेत्र में पहली बार आते हैं या नए होते हैं उनका परिचय Dongle Data Project से जरूर होता है। इंडिया में wedding video एडिटिंग करते समय सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है Dongle Data Project. लेकिन बहुत लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न होते हैं कि डोंगल डाटा क्या है, क्यों प्रयोग किया जाता है, कैसे परचेज किया जाना चाहिए, कहाँ से परचेज किया जाना चाहिए, कब परचेज करना चाहिए, डोंगल डाटा की क्या खासियत होती है, उसके क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं, इस बारे में हम ब्रीफ जानकारी इस वीडियो में आपको देंगे। ये वीडियो आप पूरा देखिएगा, इसमें आपके बहुत सारे प्रश्नों का हल मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे Dongle Data Project के बारे में। Hello friends, welcome to Mantra. मेरा नाम है रामा। हम बात करते हैं अक्सर वीडियो एडिटिंग एंड कंप्यूटर क्षेत्र से संबंधित कि Dongle Data Project ये तीन शब्द होते हैं। डोंगल ये होता है डोंगल जो एक डिवाइस होती है जिसमें किसी भी सॉफ्टवेयर्स को या फाइल्स को लॉक कर दिया जाता है। डेटा वो होता है जो हम यूज करते हैं, जैसे audio file, video file, image files, graphics. और project वो होता है जो इन डेटा को मिला करके किसी सॉफ्टवेयर का यूज करके project बनाया जाता है, तो उसको हम बोलते हैं Dongle Data Project. अब ये कैसे काम करता है और क्यों काम करता है? Dongle Data Project एक ऐसा पैकेज बनाया जाता है जो इंडिया में wedding video एडिटिंग करते समय प्रोफेशनल लोग प्रयोग करते हैं। इसका प्रयोग करने से आपका काम जल्दी हो जाता है, प्रोफेशनल लुक मिल जाता है और बहुत सारे effects, projects सब प्री बिल्ड होते हैं, उसमें आपको केवल फाइल चेंज करना पड़ता है। Dongle Data Project में क्या होता है, जैसे आपने ईडीएस का यूज़ किया या प्रीमियर का यूज़ कर रहे हैं तो उससे पहले से बने बनाए projects होते हैं, उनको एक पैक बनाया जाता है। उस पैक में से जो project होते हैं उनको एक सॉफ्टवेयर की मदद से इस डिवाइस के साथ में इनक्रप्ट करके लॉक कर दिया जाता है। यानी जब तक ये डिवाइस आपके सिस्टम में लगी रहेगी तब तक आपके project काम करेंगे। यदि आपकी ये डिवाइस डिस्कनेक्ट हो गई तो भी आपका project काम नहीं करेगा। कैसे काम करता है इसके बारे में हम आप डिटेल में और वीडियो बनाएंगे। अभी ये वीडियो केवल इस चीज़ से संबंधित है कि डोंगल डाटा क्या है, कैसा होता है, क्यों प्रयोग करना चाहिए, कहाँ से परचेज करना चाहिए और कब परचेज करना चाहिए। ये चार पांच क्वेश्चंस होते हैं, उनका हम आंसर अभी क्विकली देना चाहते हैं। Dongle Data Project की जो डेटा साइज होता है वो अलग-अलग कंपनियों का अलग-अलग होता है। इंडिया में बहुत सारी कंपनियां हैं जो Dongle Data Project बनाती हैं, हर लैंग्वेज में बनाती हैं, हिंदी में, उड़िया में, मराठी में, गुजराती में, राजस्थानी में, भोजपुरी में, बहुत सारे अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग टाइप के Dongle Data बनते हैं। उसमें अलग अलग कैटेगरी के project होते हैं, उन सबको लॉक किया जाता है। अब मुद्दा यह होता है कि उसके यूज़ करने से फ़ायदा क्या क्या होता है। यूज़ करने से आपको बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। यूज़ करने से सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये होता है कि आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, यानी आप कम समय में ज़्यादा काम कर पाते हैं, प्रोफेशनल लुक मिल जाता है, प्रोफेशनल फील मिल जाता है और आपका समय की बचत हो जाती है, पैसा ज़्यादा कमा सकते हैं और आपका जो आउटपुट होता है एक हाई प्रोफेशनल क्वालिटी का हो जाता है। ये बेसिक फ़ायदा होता है। इंडिया में ज़्यादातर लोग क्या होता है कि वीडियो एडिटिंग क्षेत्र में जो लोग आते हैं वो प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं लेते हैं, तो इसलिए उनको उस सॉफ्टवेयर की पूरी डेप्थ में नॉलेज नहीं होती है। तो उस सॉफ्टवेयर में डेप्थ में जब नॉलेज नहीं होती है तो उसको यूटिलाइज करने के लिए बेसिक यूटिलाइजेशन तो उनको आता है, लेकिन प्रोफेशनल लेवल पे उसको यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए कंपनियाँ ने क्या किया है, एक डेटा Dongle Data Project बनाया जिसमें 500-600 project बनाते हैं अलग अलग कैटेगरी में, जैसे सॉन्ग project हो गए, टाइटल project हो गए, हाईलाइट project हो गए, invitation project हो गए, प्री wedding project हो गए, विधि project हो गए, बर्थडे project हो गए, अलग अलग कैटेगरी के जो project होते हैं उनको बनाते हैं, उनको एक डेटा एक डेटा कलेक्ट करते हैं, उसको लॉक करते हैं एक डिवाइस के साथ और उसको Dongle Data Project करके मार्केट में उतार देते हैं। वो प्रोफेशनल लोग परचेज करते हैं जो लोग इस क्षेत्र में नए होते हैं या जिन लोगों को पूरी डेप्थ में नॉलेज नहीं है या अपना कम समय में ज़्यादा काम करना चाहते हैं, वो लोग इस Dongle Data Project का यूज करते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ज़्यादातर फ़ायदे ज़्यादा होते हैं क्योंकि आप ज़्यादातर बिजनेस लोग पैसा कमाने के लिए करते हैं। ये पैसा कमाने के लिए काम करते हैं तो आपको जितना ज़्यादा काम हो पाएगा उतना ज़्यादा पैसा कमा पाएंगे। इसलिए Dongle Data आपको ज़्यादा पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी देता है, कम समय में ज़्यादा आप आउटपुट दे पाते हैं क्योंकि इसमें सारा कुछ प्रीबिल्ड होता है और आपको केवल फुटेज चेंज करनी होती है, चाहे जिस टाइप का project हो, चाहे आपको हाईलाइट बनाना हो, टाइटल बनाना हो, सॉन्ग बनाना हो, प्री वेडिंग बनाना हो या invitation बनाना हो या विधि के बहुत सारे projects होते हैं अलग अलग कैटेगरी के लिए, उन सब में किसी भी सबके प्रीबिल्ड project बने होते हैं, उनको आप यूटिलाइज करते हैं और मिनटों में आपका project तैयार हो जाता है। एक शादी को एडिट करने में आपको मुश्किल से तीन घंटे की शादी एडिट करना है, यदि आपको डेढ़ घंटे की शादी एडिट करना है तो मुश्किल से आधे घंटे पैंतालीस मिनट में आप एडिट कर देते हैं, फिर आप एक्सपोर्ट कर देते हैं, आपका काम कम समय में हो जाता है। यानी रियल टाइम से फास्ट काम करना है तो आपको Dongle Data यूज करना पड़ता है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये होता है लोगों का, Dongle Data काम कितने दिन करेगा। Dongle Data काम करने के लिए हर कंपनी का अलग अलग ड्यूरेशन होती है। जो कंपनी उस project को बनाती है, लॉक करती है एक डिवाइस में, वो डिसाइड करती है वो डोंगल कब तक काम करेगा। कुछ डोंगल टाइम बेस्ड होते हैं कि एक टाइम के बाद वो काम करना बंद कर देते हैं। कुछ डोंगल ऐसे होते हैं कि अनलिमिटेड टाइम के लिए होते हैं। कुछ डोंगल ऐसे होते हैं उनको ऐसा प्रोग्राम किया जाता है कि वो सॉफ्टवेयर के ऊपर ही डिपेंड करते हैं कि एक सॉफ्टवेयर में ही आपको लॉक कर दिया जाता है। वो सॉफ्टवेयर जब तक रहेगा तब तक आपका वो Dongle Data काम करेगा, या नया सॉफ्टवेयर आ गया तो वो आपको काम नहीं करेगा। तो ये डिपेंड ये करता है कि जिस कंपनी से आप परचेज कर रहे हैं उसने आपको कितने दिनों के लिए ड्यूरेशन दिया हुआ है, वो सॉफ्टवेयर साथ में लॉक किया है या नहीं किया है, और या नया अपडेट वो कितने दिनों तक आपको दे रहा है, इस पर डिपेंड करता है। नॉर्मल तौर पे सभी कंपनियां एक साल तक आपको दो तीन बार अपडेट दे देती हैं। मतलब ये मान के चलिए इस Dongle Data की जो लाइफ है ऑफिशियली एक साल रहती है, उसके बाद उसको आपको अपडेट कराने की ज़रूरत पड़ती है। अपडेट कराने में कुछ कंपनियां हाफ प्राइस में कर देती हैं, कुछ लोग रिप्लेस करती हैं, फुल प्राइस देती हैं। ये अलग-अलग कंपनियों के ऊपर डिपेंड करता है किस किस कंपनी से आपने परचेज किया है, उस पर डिपेंड करता है ड्यूरेशन डोंगल की लाइफ की। एक और क्वेश्चन होता है Dongle Data Project में क्या-क्या मिलता है। Dongle Data Project में जनरली जो सबसे ज़्यादा चीज़ें होती हैं वो बने बनाए project होते हैं, प्रीसेट्स होते हैं और effect होते हैं। उसके साथ में बहुत सारा आपको वीडियो डेटा, ऑडियो सॉन्ग का कलेक्शन, effect का कलेक्शन, ये सारे आपको एक साथ मिल जाते हैं। इसकी संख्या, इसकी क्वांटिटी हर कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है उसने कितना डेटा आपको उस डोंगल में लॉक किया है। एक और क्वेश्चन आता है लोगों का, कितनी बार अपडेट मिलता है। ये Dongle Data अपडेट के मामले में जाएं, ये भी फुल्ली कंपनी के ऊपर बेस्ड करता है। कोई कंपनी हर मंथ अपडेट देती है, कोई कंपनी तीन महीने में देती है, कोई अपने साल में दो तीन बार दे देती है। ये अलग-अलग कंपनियों पर डिपेंड करता है कि किस कंपनी ने कितनी बार आपको अपडेट देना है, ये उस कंपनी के ऊपर निर्भर करता है। इसका कोई एक नियम नहीं है कि कितने दिन के बाद अपडेट आपको देगा। Dongle Data Project बेसिकली ये प्राइवेट सेक्टर का project है और हर कंपनी अपने अपने हिसाब से इसको डेवलप करती है, अपने लोकल के लोकल मार्केट के हिसाब से इसको डेवलप करवाती है, project को डेवलप करवाती है, प्रीसेट को डेवलप करवाती है, effect को डेवलप करवाती है। और उसमें कितनी संख्या होगी, कितनी क्वांटिटी में आपको अपडेट मिलेगा, कितना डेटा उसमें मिलेगा, ये सब person company to company depend करता है। इसमें कोई किसी का कोई रोल नहीं होता है। डोंगल की रिक्वायरमेंट क्या होती है? डोंगल की रिक्वायरमेंट बेसिकली ये एक सॉफ्टवेयर बेस्ड डिवाइस होती है। जो सॉफ्टवेयर के साथ इसको लॉक किया जाता है उस सॉफ्टवेयर की जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है वही इसकी भी रिक्वायरमेंट होती है। यदि आप edius 7, edius 8 या edius 9 या edius 10 यूज़ कर रहे हैं तो जो उसकी रिक्वायरमेंट होती है उसी हिसाब से इसकी भी रिक्वायरमेंट होती है। आप विंडो 7 चला रहे हैं या विंडो 10 चला रहे हैं, इस पर डिपेंड करता है कि सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ कर रहे हैं। यदि इस डिवाइस को उस सॉफ्टवेयर के साथ में लॉक किया गया है तो इसकी भी रिक्वायरमेंट मिनिमम ही होती है, जो जिस सॉफ्टवेयर के लिए बनाया गया है उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसकी भी मिनिमम रिक्वायरमेंट उतनी ही होती है। कि आप इस डोंगल को कहाँ से लें और किससे लें, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। इसके लिए आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा कि आपको किससे लेना है। यदि आपने सही से सही प्रोडक्ट को सही कंपनी से परचेज नहीं किया तो आपका नुकसान हो सकता है।
Dongle data purchase करते समय आपको ये जरूर देखना पड़ेगा जिस कंपनी का आप डोंगल डाटा ले रहे हैं, जो आपको प्रोवाइड कर रहा है, वो क्या करता है, खुद की उसके कंपनी का काम क्या है। कई सारे चार पांच प्रश्न हैं, इनका यदि आप उत्तर खोज लेंगे तो आपको सही प्रोडक्ट बेचने वाली कंपनी मिल जाएगी। सबसे पहले आपको ये देखना है कि जिस कंपनी का आप डोंगल ले रहे हैं वो खुद उसको बनाती है या केवल सेल करती है। पहला क्वेश्चन आपको ये देखना है कि जो डोंगल आप परचेज कर रहे हैं वो डोंगल खुद डेवलप करती है वो कंपनी या किसी और कंपनी का डोंगल सेल करती है। रीसेलर बहुत है इंडिया में, डेवलपर कम है। प्रोडक्ट डेवलप कहीं और होता है, जैसे दिल्ली में डेवलप होता है, गुजरात में होता है, बॉम्बे में होता है, कलकत्ता में होता है, आजकल बिहार में काफ़ी लोग डेवलप कर रहे हैं। लेकिन लोकल में ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, किसी और का डोंगल डाटा लेकर के ही रीसेल करते हैं, खुद डेवलप नहीं करते हैं। तो कोशिश ये करिए कि उस डेटा, डोंगल डेटा उससे लीजिए जो उसका खुद डेवलपर हो। यदि वो खुद डेवलपर होगा तो आपको यदि कोई समस्या आएगी तो उसका सल्यूशन देगा। इसके अलावा बेहतर कंपनी कैसे डिसाइड करेंगे, एक तो आपको ये देखना जो कंपनी का आप डोंगल डेटा ले रहे हैं उसका खुद का वजूद कुछ है या नहीं है। वजूद का मतलब ये होता है यदि वो कंपनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में या लोकल गवर्नमेंट में कहीं रजिस्टर्ड है या नहीं है, उसके पास जीएसटी नंबर है या नहीं है, उसका कोई अपना खुद का ऑफिस है या नहीं है, प्रॉपर ऑफिस है या नहीं है। इसके अलावा आज वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है सोशल मीडिया में प्रेजेंटेशन। सोशल मीडिया में प्रेजेंटेशन का मतलब ये होता है उसका खुद का अपना यूट्यूब चैनल है या नहीं है, वेबसाइट है या नहीं है, है तो कितनी बेहतर है, और उसका फेसबुक अकाउंट है कि नहीं है, ट्विटर अकाउंट है कि नहीं है, इंस्टाग्राम अकाउंट है या नहीं है। यदि वो सीरियसली इस काम को कर रही है तो उसके सारे अकाउंट होने चाहिए, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि ये कंपनी या ये लोग जिन लोगों से आप डोंगल परचेज कर रहे हैं ये लोग सीरियस इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इसका आइडिया आपको लग जाएगा। अब यदि आप उसके यूट्यूब चैनल पे या वेबसाइट पे पहुंच जाते हैं तो आपको आइडिया लग जाएगा कि प्रोडक्ट कितनी, project जो बना रहे हैं या डेटा डेवलप कर रहे हैं वो कितनी फ्रीक्वेंसी में डेवलप कर रहे हैं। ये भी एक पैमाना होता है चेक करने का कि कौन कंपनी सीरियसली इस काम में काम कर रही है क्या नहीं काम कर रही है और कितने दिनों से काम कर रही है। यदि आप उस कंपनी के यूट्यूब चैनल पे वीडियो जो अपडेट होता है कंपनी के यूट्यूब चैनल पे, तो वहाँ पर आपको डेट मिल जाती है, टाइम मिल जाता है, वो कितना पुराना यूट्यूब चैनल है, उसमें कितने वीडियो अपलोड हैं और कितनी फ्रीक्वेंसी में वीडियो अपलोड हो रहे हैं। ऐसी ऐसी कंपनियां भी होती हैं जो छः महीने में केवल एक बार उठाते हैं, एक या दो project बना देते हैं, बाकी किसी और थर्ड पार्टी का कॉपी करके पेस्ट करके आपको पैक करके बना देते हैं। यदि उनका यूट्यूब चैनल है और ये खुद डेवलप कर रहे हैं तो उनका कम से कम मंथली बेसिस पे कुछ ना कुछ डेटा अपडेट होना चाहिए, यदि वो रेगुलर इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो। तो आपको ये देखना है कि कम से कम मंथली बेसिस पे कुछ ना कुछ डेटा है, कोई ना कोई project आपको अवेलेबल होता रहना चाहिए, कुछ वीडियो अपलोड होना चाहिए, जिससे आपको आइडिया लगेगा कि ये लोग सीरियसली काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। यदि नहीं अपलोड हो रहा तो आप उनसे बच जाइए।
क्योंकि वो लोग सीरियसली काम नहीं कर रहे हैं, ना तो आपको सोल्यूशन देंगे। वो लोग केवल थर्ड पार्टी का किसी और का डोंगल लेकर के सेल कर रहे हैं, वो खुद डेवलप नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनके यूट्यूब चैनल पे, सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कहीं पर आपको अपडेट नहीं मिलेगा। वो केवल एक बैनर लगाएंगे Dongle Data Project का, एक पिक्चर लगाएंगे, कैटेगरी लिख देंगे और प्राइस लिख देंगे और उसमें सेल भी लगाते रहते हैं बीच बीच में, केवल बैनर आता है। लेकिन ये बैनर के पीछे आप जाएंगे उसके वेबसाइट पे, फेसबुक अकाउंट पे या यूट्यूब पे, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ये कितनी फ्रिक्वेंसी में आप वीडियो अपलोड कर रहे हैं। जितना डेटा वो लोग आपको दे रहे हैं वो डेटा उनका खुद का है या नहीं है। यदि वो project ऑलरेडी रेगुलर बेसिस पे डाल रहे हैं यूट्यूब पर, फेसबुक पर और अन्य जगह पे, तो इसका मतलब वो लोग सीरियसली काम कर रहे हैं, क्योंकि किसी और का बनाया हुआ प्रोडक्ट आप किसी के यूट्यूब चैनल पे नहीं डाल सकते, क्योंकि वो पकड़ा जाता है ज़्यादातर मामलों में। तो इससे लोग बचते रहते हैं, वो केवल सेल करते हैं, वो केवल प्रोडक्ट डेवलप नहीं करते। जो डेवलप नहीं करते वो उनका यूट्यूब चैनल होता नहीं है, ना उनकी वेबसाइट होगी, ना तो यूट्यूब चैनल होगा, ना तो उनका सोशल मीडिया नेटवर्क होगा। इसका मतलब वो लोग ज़्यादा भरोसेमंद नहीं है। ये बहुत लोगों का प्रश्न ये आता है हमारे पास कि सर साल में हमारी दो तीन सीजन होती हैं, साल में किस समय परचेज किया जाए Dongle Data Project. सबसे पहले आप कंपनी के प्रचार पे मत जाइए, कंपनियां अपना प्रचार करती रहेंगी, बैनर आपके पास आते रहेंगे, छूट के ऐड आपके पास आते रहेंगे, लेकिन उस पर भरोसा मत करिएगा, क्योंकि वो लोग अपनी सुविधा अनुसार जब उनके पास कोई सेल नहीं होती है, वो लोग उनके पास सेल बढ़ानी होती है, तब वो लोग ऑफर देते हैं, तभी वो लोग बैनर मार्केट में सर्कुलेट करते हैं। चाहे वो आपका गूगल ऐड हो, चाहे वेबसाइट ऐड हो, चाहे फेसबुक पे पोस्ट हो या यूट्यूब पे आपका प्रोमो हो, वो तभी डालते हैं जब उनकी सेल बढ़ानी होती है। लेकिन आपको ध्यान ये देना है कि जब आप डोंगल डाटा परचेज करने जाएं तो ये देखना है कि आप परचेज कब कर रहे हैं, आपको रिक्वायरमेंट कब है। कंपनी की रिक्वायरमेंट है तो इसलिए उसने बैनर लगा रखा है, छूट दे रखी है या सेल लगा रखा है। आपको रिक्वायरमेंट है या नहीं है। जैसे वर्तमान समय में अभी ये सितंबर चल रहा है, अभी कोई सीजन नहीं है शादी की, लेकिन आपको इस समय बहुत सारे ऑफर मिलेंगे, बहुत सारे फेयर लगेंगे मार्केट में। उस फेयर में आपको बहुत सारे ऑफर लेकर के आएंगे, हाफ रेट में भी लेकर आएंगे, वन थर्ड रेट लेकर के आएंगे, आपको ललचवाएंगे कि आइए ये डोंगल लीजिए, आपको हम साल भर अपडेट देंगे। साल भर अपडेट का मतलब है जिस डेट से आपने डोंगल परचेज कर लिया उससे एक साल के बाद, यानी आज आपने परचेज कर लिया लेकिन आपको ज़रूरत नहीं है, आपका सीजन आएगा दिसंबर, जनवरी या फरवरी में, तो आपको ज़रूरत पड़ेगी, उस डोंगल की ज़रूरत है जनवरी फरवरी में, ना कि सितंबर में। तो आपका तीन महीने का जो अपडेटिंग टाइम है वो आपका खराब हो जाएगा, क्योंकि वो जो कंपनी आपको अपडेट देगी सितंबर तक ही, और आपने का यूज होना है तो जनवरी में, तो आपको तीन चार महीने तो ऐसे बर्बाद हो जाएंगे।
इसलिए डोंगल परचेज करने के टाइम वो होता है, सबसे बढ़िया टाइम ये होता है जब आपको एक्चुअल में ज़रूरत हो, कंपनियों की ज़रूरत के ऊपर डिपेंड नहीं करता। यदि आपको जनवरी में फरवरी में ज़रूरत है तो आप अगस्त सितंबर या अक्टूबर में परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको आपकी जेब से पैसा निकालने के लिए कंपनियां क्या करती हैं, फेयर लगाती हैं। फेयर में लोग, कंपनी लोग अपना ऑफर लेकर के आते हैं, आपको लालच देते हैं और आपके जेब से पैसा निकाल लेते हैं और आप उनके ट्रैप में फंस जाते हैं। ट्रैप पे मत फंसिए, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपना, जब आपको एक्चुअल में रिक्वायरमेंट है तभी परचेज कीजिए। चाहे आपका डोंगल डाटा हो, चाहे आप फोटो एडिटिंग से संबंधित कोई डिवाइस हो या सॉफ्टवेयर हो या कोई और चीज़ हो, क्योंकि अगले तीन महीने में वो कंपनियां बैठेंगी तो नहीं, कंपनियां और अपडेट देंगी। तो आपको जब रिक्वायरमेंट हो, जैसे आपको शादियों की सिटी में रिक्वायरमेंट जा, जाड़ों के सीजन होता है, मतलब जनवरी फरवरी में ज़्यादातर शादियां होती हैं, गांव देहात में शादियां जो है मई जून जुलाई में ज़्यादा होती हैं। तो आप सीजन के मिड में लीजिए, जब भी आपको डेटा डोंगल लेना हो तो सीजन जब आपको चल रहा हो ना उसके मिड में लीजिए, क्योंकि अगला अपडेट उस समय तक आपको मिलेगा, क्योंकि कंपनियां सीजन शुरू होने से पहले अपडेट देंगी और आपने यदि उसके मिड में लिया हुआ है तो आपके वो एक साल का टाइमिंग होता है, उस टाइमिंग में आपको अपडेट मिल जाएगा। तो आपके दो एक साल का पूरा काम हो जाएगा, मतलब एक साल का काम आप डेढ़ साल तक चला पाएंगे। यदि आपने सीजन शुरू होने से पहले ले लिया तो आपका अपडेट टाइमिंग जो है ना सीजन से पहले खत्म हो जाएगा, तो जो कंपनी आपको सीजन पे नया अपडेट लेकर के आएगी वो आपको अपडेट नहीं मिलेगा। इसलिए कोई भी डिवाइस या कोई भी डोंगल, कोई भी चीज़ परचेज करना हो तो आप तभी परचेज कीजिए जब आपको रिक्वायरमेंट हो, ना कि कंपनी के ऑफर के टाइम के हिसाब से। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि कंपनी टाइमिंग आप परचेज, डोंगल डाटा कब परचेज करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपके पास होना चाहिए, क्योंकि यदि आप परचेजिंग टाइम आपका सही होगा तो आपका जो अपडेट करने का जो टाइमिंग होता है वो भी आपको प्रॉपर मिलेगा, सपोर्ट आपको सही मिलेगा और आप हो सकता है कुछ पैसा अपना बचा पाएँ। टाइमिंग के हिसाब से आपको हो सकता है काफ़ी नुकसान हो जाए, इसलिए डोंगल डाटा परचेज करते समय ये जरूर ध्यान रखिएगा कि कब परचेज करना है, बच के रहिए। जो फेयर होता है सदैव ऑफ सीजन में ही आता है। ऑफ सीजन में आने का मतलब होता है जब आप कुछ रिक्वायरमेंट नहीं होती तभी फेयर लगाए जाते हैं, क्योंकि उस समय कंपनियों की सेल कम होती है। अपनी सेल को बढ़ाने के लिए लोग फेयर लगाते हैं, फेयर में लोग विजिट करते हैं और वहाँ पर आपको अच्छा सा ऑफर देते हैं और आप लालच में फंस जाते हैं और आप अपना पैसा गंवा देते हैं, जबकि उस समय आपको पैसे, उस प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कंपनियां आपको बेच देती हैं। केवल एक माहौल बना करके, एक माहौल बनाया, एक फेयर लगाया, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें प्रेजेंट किया, आपको आधी चीज़ें दिखा दी, आधी चीज़ें आप देख ही नहीं पाते हैं, क्योंकि फेयर में इतना टाइम होता नहीं है, क्योंकि उनकी आप social media presentation, YouTube channel, वो कुछ आप देख ही नहीं पाते हैं। और आपके पास एक बाउंडेशन होती है कि आपको कल तक परचेज कीजिए, कल के बाद परचेज करेंगे तो आपको ये ऑफर नहीं मिलेगा। ये एक तरीके से ट्रैप है, इसमें मत फंसिए। जब भी आपको परचेज करना हो तो एक सही दुकान से, सही कंपनी से, जिसका खुद का एक अपना वजूद हो, उसका एक नाम हो, गवर्नमेंट में रजिस्टर्ड हो, उसका अपना एक इतिहास हो। इतिहास का मतलब होता है कम से कम कंपनी पाँच साल दस साल से इस क्षेत्र में काम कर रही हो। ऐसा ना हो कि आप एक वीडियो एडिटर, आपके लोकल में एक वीडियो एडिटर था, पहले वीडियो एडिटिंग का काम करता था, आज सेलिंग का काम शुरू कर दिया आपने, वहाँ से आपने परचेज कर लिया, जबकि उसने खुद तो डेवलप किया नहीं है, उसने कहीं और से लेकर के आया है, क्योंकि वो खुद ही किसी और के बेस पे है, तो आपको वो सही से अपडेट नहीं दे पाएगा। इसलिए लोकल के चक्कर में मत फंसिए, जो कंपनी बेस्ट हो, बढ़िया हो, जिसका खुद का अपडेट हो, उसका ट्रेनिंग प्रोग्राम देखिए, वो लोग ट्रेनिंग कैसे प्रोवाइड करते हैं, उनका कोई सिस्टम ट्रेनिंग का है या नहीं है, इसको भी देखिए। उसके बाद ही आप उस कंपनी का Dongle Data Project वगैरह परचेज कीजिए। इसका पता लगाने के लिए आपको डेटा को ओपन करना है, project को ओपन करना है, उसमें एक नाम रहते हैं, अक्सर हर जगह एक नाम रहता है, और नाम के साथ साथ आपको उनका फाइल जब नेम होता है, वो हर कंपनी अपना जो प्रोडक्ट बनाती है या project बनाती है या डेटा बनाती है या डेटा डेवलप करती है, उसमें वो अपना कोई ना कोई कोड जरूर छोड़ता है। जैसे हमारा मंत्रा है, या तो मंत्रा लिखा होगा या मंत्रा प्लस लिखा होगा। इसी तरह अन्य कंपनियां अपना नाम जो है जरूर उसके नाम में कहीं ना कहीं अटैच कर देती हैं। उससे आप देखेंगे, डेटा देखेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ये project किसने डेवलप किया है। डेटा खोलेंगे, वीडियो Files खोलेंगे, स्टिल Files खोलेंगे तो आप वहां देखेंगे उसके उसको नाम दिए रहते हैं, उससे आइडिया लग जाएगा कि ये डेटा किसका है। आप अंदर जो डेटा है वो किसी और नाम की कंपनी का है, आपको जो आइकन दिया जाता है, जो सॉफ्टवेयर दिया जाता है मैजिक की, जिसको क्लिक करके आप ओपन करते हैं डोंगल, वो किसी और कंपनी का है। तो इसका मतलब ये है कि उस कंपनी ने उसको डेवलप नहीं किया है, ये किसी और कंपनी का है। इससे आइडिया लगाया कि इस कंपनी ने या तो उससे परचेज किया है या तो अनलॉक डेटा को अपने नाम से लॉक किया है, वो खुद डेवलप नहीं किया है। इससे आप आइडिया लगा पाएंगे ये project इस कंपनी ने डेवलप किया है या नहीं डेवलप किया है। इसके अलावा जो कंपनियां खुद डेटा बनाती हैं वो कभी भी project को कंसोलाइट नहीं करती हैं। ईडीएस में जब आप कंसोलाइट करते हैं तो आपके सामने 30-35 करेक्टर का एक नाम आ जाता है, उसका अल्फ़ाबेटिकली, न्यूमेरिक और अल्फ़ाबेटिकली अपना होता है, एक अलग ही कोड हो जाता है, उसमें कोई नाम, कंपनी का नाम नहीं होता है। यदि आपने खुद ही अपना प्रोडक्ट डेवलप किया है, अपना डेटा डेवलप किया है, तो आपको अपना project कंसोलाइट करने की जरूरत ही नहीं है। तो आप अपना नाम देते हैं, ना कि कंसोलाइट करते हैं। जितने भी project आपको कंसोलाइट मिलते हैं वो उस कंपनी ने डेवलप नहीं किया होता है, किसी और का ही प्रोडक्ट होता है, उसको डेवलप करके आपको सेल कर रहे होते हैं। इसलिए डेटा को जैसे आप देखेंगे अंदर Files को, audio file, video file, images सब देखेंगे तो वहां आपको आइडिया लग जाएगा कि ये किस कंपनी का है। यदि वो कंपनी का नहीं है जिस कंपनी ने आपको दिया है, इसका मतलब इसने या तो थर्ड पार्टी से लिया है या तो उसने चीट किया है या अनलॉक डाटा को उन्हें लॉक किया है, लेकिन उसने खुद डेवलप नहीं किया है। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको देख करके आप यदि आप ध्यान रखेंगे Dongle Data Project करते समय तो आप फ्रॉड से बच जाएंगे या आप अपना बेनिफिट कर सकते हैं, आपको बेनिफिट, बेहतर बेनिफिट होगा।
कि आप Dongle Data कहाँ से परचेज करें, किससे परचेज करें, कब परचेज करें और कैसे पता लगाएं डेटा ओरिजिनल है या जो कंपनी दे रही वो है। इसके बारे में हमने पूरा डिटेल इस वीडियो में बताया है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। ये हमने बात जो ने आपको बताई वो सही बताई या गलत बताई, आप कमेंट जरूर करके जाइएगा। और इस तरीके का और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, और किए हुए हैं तो बेल आइकन हिट जरूर करिएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक की रामा की राम राम।